नमस्कार दोस्तों, राधे राधे सभी को। एक तो important update regarding SBI clerk की जो सेकंड वेट लिस्ट है उसकी I am hoping जिन जिन बच्चों को इंतज़ार था उनको पता चल गया है, जिनको नहीं पता उनको मैं रिमाइंड करवा देता हूँ। एक आरटीआई शेयर किया गया है सभी जगहों पर, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप पे भी मिल जाएगा, जिसमें सेकंड वेट लिस्ट की डेट बताई जा रही है उनतीस जनवरी, ट्वेंटी नाइन्थ जैन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव। ठीक है, वीडियो इस बारे में नहीं है, वीडियो है अब जो डिस्कशन स्टार्ट हो गया है बच्चों में कि सर जो नया नोटिफिकेशन है SBI junior associate 2024 उसको इस सेकंड वेट लिस्ट के साथ को रिलेट करने लग गए बच्चे। अब ये कितना ज़्यादा सही है इस पे अपने चर्चा करेंगे। तो पिछले कुछ सालों का मैंने डेटा निकाला, तो जैसे 2021 से अपने शुरुआत करते हैं। 2021 में जो सेकंड वेट लिस्ट आई थी वो ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को आई थी, 24 अगस्त को, और आपका जो नोटिफिकेशन है वो आया था 26 अप्रैल को। तो लगा लीजिए तीन महीने पहले, मतलब सेकंड वेट लिस्ट से तीन महीने पहले नोटिफिकेशन आ गया था। 2022 में जाएँ तो 5 अगस्त को आई थी सेकंड वेट लिस्ट और नोटिफिकेशन आया था 6 सितंबर को, मतलब सेकंड वेट लिस्ट के एक महीने बाद। अब आ जाते हैं 2023, मतलब लास्ट ईयर के लिए। 25 अक्टूबर को आप लोगों के सेकंड वेट लिस्ट आई थी और जो नोटिफिकेशन आया था वो 16 नवंबर को आया था, तो लगभग 20 एक दिन बाद, 20 डेज। अब यही अगर आप 2020 में जाओगे तो सिनेरियो एकदम ही डिफरेंट हो जाएगा। एक चीज़ बस मुझे कॉमन देखने को मिल रही है, जैसे 2020 में नोटिफिकेशन आया था सेकेंड जनवरी को, आप सोच रहे हैं साल स्टार्ट होते ही दूसरे दिन नोटिफिकेशन आ गया था। फिर 2021 में 24 अगस्त हुआ, सॉरी 2021 में 26 अप्रैल हुआ, फिर 2022 में 6 सितंबर हुआ, 2023 में 16 नवंबर हुआ और 2024 में अभी तक नोटिफिकेशन भी नहीं आया। तो बस एक मुझे यहाँ पर ट्रेंड दिख रहा है कि समय के साथ जो SBI junior associates का नोटिफिकेशन है वो लेट से लेट से लेट ही होता जा रहा है। बट इसका क्या सेकंड वेट सेकंड वेट लिस्ट से कोई रिलेशन है? ये जो मेरे पास डेटा है उससे कहना बहुत ही मुश्किल है। मुझे किसी प्रकार का कोई कोरिलेशन इसमें नहीं दिखाई देता। कुछ बच्चे जिक्र कर रहे थे कि यार उनतीस जनवरी को है तो एटलीस्ट महीने भर बाद फरवरी में कहीं पर नोटिफिकेशन आएगा। मेरा मानना है कि जो डेटा ने मुझे दिखाया है कि ऐसा कोई रिलेशन नहीं है कि सेकेंड वेट लिस्ट के बाद ही आना चाहिए, इतने दिन बाद ही आना चाहिए, पहले भी आ सकता है। और SBI junior associates वाले तो ऑलरेडी अपने क्या तारीख हो चुकी है, आज 12 नवंबर हो चुकी है, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि वो फरवरी में ही निकालेंगे कि जनवरी में ही निकालेंगे कि दिसंबर में ही निकालेंगे। वेट लिस्ट से नए नोटिफिकेशन का कोई रिलेशन नहीं है। ठीक है, अब मेरा क्या मानना है इसके रिगार्डिंग, यार मैं पर्सनली अगर आपसे इनको दिसंबर में नोटिफिकेशन रिलीज़ कर देना चाहिए। If not in नवंबर, दिसंबर में इनको नोटिफिकेशन रिलीज़ कर देना चाहिए, नहीं तो फिर रिक्रूटमेंट रिक्रूटमेंट बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा। हाँ लेट हो रहा है, हर साल लेट हो रहा है। हमने जैसे देखा कि एक समय था जब दो जनवरी को ही नोटिफिकेशन निकल जाते थे मतलब साल स्टार्ट हुआ, उसके दूसरे तीसरे दिन ही आ गया 2020 में। और आ, पिछले साल ऐसा था कि 16 नवंबर मतलब पूरा साल निकल गया, ऑलमोस्ट पूरा साल निकल गया। और इस बार भी ऐसी आशंकाएँ दिखाई दे रही है, तो हो सकता है जैसे लेट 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 होने का ट्रेंड चला आ रहा है, इस बार भी हो सकता है नोटिफिकेशन जाके आपको दिसंबर या इवन हो सकता है जनवरी में देखने को मिले। तो अभी आप इस चीज़ पे फोकस ना करें कि कब नोटिफिकेशन आएगा कब नहीं आएगा, आप बस अपनी प्रिपरेशन पे फोकस करें। करंटली कुछ बच्चे ऐसे हैं जो इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो I B P S P O mains की तैयारी कर रहे हैं, और कुछ बच्चे S B I P O S B I clerk को ध्यान में रखते हुए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो अपनी तैयारी कंटिन्यू रखिए। Uh, मेरी तरफ से एक छोटा सा सजेशन है, अभी करंटली अपने S B I P O S B I clerk का प्री प्लस मेंस का ULTIMATE PRACTICE BATCH चल रहा है, जिसमें हफ्ते में अपने चार दिन प्रीलिम्स की और दो दिन मेंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं। अगर ये आप बैच एनरोल करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, साइट से, ऐप से, दोनों से आप परचेस भी कर सकते हैं, क्लासेस भी देख सकते हैं। कोड वी टी टेन लगा के टेन परसेंट का सीधा ऑफ भी मिल जाएगा। छः महीने की वैलिडिटी रहेगी इस COURSE की। तो अगर आप परचेज करना चाहें तो link is in the description, comment section में मैं पिन भी कर दूंगा, ठीक है। बाकी आप अपनी राय बताइएगा, आपको क्या लगता है एसबीआई जूनियर एसोसिएट्स का नोटिफिकेशन किस मंथ में आ सकता है। राधे राधे।